बिना किसी एक सामान के वशीकरण कैसे करना है जेहां एक महाशक्तिशाली वशीकरण बीज मंत्र बीज मंत्र जिसे आपको केवल 101 बार बोलना है इस मंत्र के इस वशीकरण की समाप्ती के बाद में आप जिसके उपर भी वशीकरण करना चाहते हैं वो आपके वश में तुरं तो मंत्र इस प्रकार है, आपको बस करना क्या है कि अपने पास में थोड़ा सा पानी रख लेना है, विधी में आपको इसकी जरूरत पड़ेगी, ध्यान लगाएं, जिसके उपर आप वशीकरण करना चाहते हैं, जब आप प्रसन्न हो जाएं, तो आपको एक मंत्र बोलना है मंत्र है, ओम ख्लीम नमो, क्लीम ध्हूम नमह है, जी हाँ मैं आपको यह मंत्र लिख के बता देती हूँ, आप इस मंत्र को बोलिए, और इस मंत्र से तुरंट आपको फायदा होगा ये मंत्र है ओम, क्लीम, नमो, धूम, क्रीम, नमह, तो दोस्तों ये मंत्र है जो आपको बोलना होगा करीब 101 बार, जब आप इस मंत्र को बोलेंगे, तो आपको फायदा होगा, जी हाँ मैं आपको बता रही हूँ, इससे आपको बहुत ज़ादा होगा, तो दोस्तों ये मंत्र है जो आपको बोलना होगा, इस मंत्र को आपको 101 बार बोलना है, आपके साम और उसके बाद आपको सो जाना है दो बातों का ध्यान रखना है आपको इस तिन कुछ भी नौन विज नहीं खाना है और ना ही हाथ में किसी प्रकार का पत्थर जैसे मुंगा पुखराज या फिर इस तरह की कोई भी चीज आपने धारण ना की हो इस बात का आप विशेश र चलाएगा आप से आपके बात करने के लिए बहान डूनेगा और उसे पता ही नहीं चलेगा कि वो कब आपकी तरफ समोहित हो गया दोस्तों इस विधी को अगर आप ध्यान पूर्वक करते हैं तो आपको इसका फल जरूर मिलेगा और मैं आपको बता रही हूँ अगर आपक कि जो भी जिसको भी आप अपने वश में करना चाहते हैं वो तुरंत आपकी तरफ खिचा चलाएगा तो आप इसे कीजिए और उसके बाद हमारे वीडियो के कमेंट सेक्शन में लिखकर बताईए कि आपको इसका कितना फल मिल रहा है साथी साथ दोस्तों एक बात का और ध दोस्तों और हमारे वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद अगले वीडियो में फिर से मिलेंगे आपसे तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों